प्रेम बीवाह, यह सब चीज़ें होना ये बहुत जलत बात नहीं। जब कि ये हिंदू मुसलिम के एसाप से हाई भी नहीं है। हट समय उचित नहीं है। आज इसा भी नहीं कि कई मामलों में ऐसा होता है किसाद जो ये मुसलिम लड़कें करते हैं कि लड़कियों से हिंदु लड़कियों को अपने प्रेम जाल में फसाबते हैं जैसा यह लिविंग वाल चलवा है कि चले लेकि अपन को इसमें कोई नहीं है लेकि भारती संस्कृत के अंदर चले दंड के अपराधी है उसको न्याय समालेगा देखेगा दंडित करेगा जहा है लाभ नहीं होजटा है हिंदू जो पापू का तिरैसकार करता है हमारे देश में जो न्याय की प्रक्रिया है वह बहुत बिलंब से मिलती है और मिलती भी है तो उसमें उसको सहानुभूत दे जाते हैं बहुत ही लेड इसमें उनको तूल मिल जाता है कि हम एसा करेंगे फिर से वो ऐसा कर देते हैं बलकि इस भी साइ महात्मा गंधी जी ने कहा था कि ऐसे में तो हमारा पूरा विश्व हाथ कट जाएगा पूरे देश का कोई धर में नहीं बताता है कि आप अपराद करिए गलत कारे करिए चोरी करिए नमस्कार मैं हूँ अन्पा मनूप आप देख रहे हैं दखवरदार नूज इस वक्त हम पूरुष छात्राबास रानी दुर्गावती बिश्विद्याले के सामने हैं और यहां पर हमारे साथ कुछ छात्र हैं जिनसे हम बर्तमान की तातकालिक समस्याओं और तातकालिक मुद हैं उन मुद्दों को लेकर के चर्चा करने वाले हैं जैसे बर्तमान समय में अभी पिछले दिनों की एक महत्यपूर घटना है स्रद्धा मडर के कि एक मुंबई की लड़की है स्रद्धा जिसका अफियर होता है बंबल एप के द्वारा आप ताप तुना वाला से उसके ब किसी जगडे की बज़े से आप ताप पुना वाला स्रद्धा वारकर की हत्या कर देता है और उन्नीस तारी को फ्रिज खरीदता है और उसमें लास के 35 टुकड़े करके फ्रिज में रख देता है बाद में महरोली के जंगलों में उसको खेका जाता है छै महीने के बाल लेटी के लिए रिपोर्ट दर्ज कराते हैं तो यह सारा मामला सामने कुल के आता है तो इस घटना को लेकर के क्या कहना चाहेंगे यह जो घटना हुई से लव जिहाद जो कहते हैं यह प्रेम विवाह यह सब सीजें होना यह बहुत गलत बात नहीं है यह देश दुनिया की नजरों में सही वात है हम लोगों के द्वारा जो बताया जा रहा हमें भी रखता है यह जो यह प्र जो इस तुकुडों में काटना और उसे रखना यह गलत है इसमें हिंदू-मुसलिम दंगे को उत्पन हम लोग नहीं करना चाहेते जबकि यह हिंदू-मुसलिम के इसाफ जरूर मिलना चाहिए जिस प्रकार से निर्दई तरीके से किसी को काट के रखना नई फ्रीज मगाना यह बहुत ही गलत है उसे दंग जरूर मिलना चाहिए बकाया यह लव जिहाद और यह सब परमपराइं जो है यह इतनी गलत नहीं है क्योंकि आज कल नई पीडिया जो है लव जिहाद प्रेम विवाह में ही जाद विस्वास रखती है, घर परमपराओं के अंसार विसाधि भ्याह करना बहुत अच्छी बात है प्रलव जिहाद जो है यह भी बर्तमान लड़कों के लिए बहुत ही अच्छी बात है अपने मन पसंद जो पार्टनर अपने होते है वो आगे चलने के लिए और जीवन भर उन्हें ही रखना है यदि उनके अनुरूप नहीं होगे तो कैसे रख पाएंगे चलाना तो उनको है मावाप तो साधी करने के बाद बूड़े हो जाते हैं अब बच्चों को ही देखना होता है इसलिए प्रेम विवाह करना कोई गलत लेकिन कहीं को जब अंतरधार्मिक विवाहों को अंतरधार्मिक संबंधों को लगर जिहान से प्रेरित फ्रेल कि अन्य समय Совust sudah one सब्सक्राइब करते हैं और उसके बाद धर्म परिवर्तन का उनका मुद्धा रहता है वो करवाते हैं कुछ हमने देखा था जिसमें एक लड़की को चट से देता है उससे बोलता है कि आप धर्म परिवर्तन करो तो कहीं तो उठते हैं लेकिन हमेशान लब जिहाद सब्सक्राइब नहीं कर सकते कहीं मुद्धों में तफसा होता भी प्रेम विवाह होते हैं जिसमें धर्म परिव से वह किया जा सकते हैं लेकिन जो ऐसी धुर्दांत घटनाय होती है तो उसको आरोपी की नजरिये से देखना ज्यादा बहतर होगा यहीं कहना और जो लिविन का चलन बढ़ रहा है आप लोग भी छात रहें और एक प्रोग्रेसिब सुसाइटी की और दुनिया बढ़ रह नहीं है तो पीवारा पूर्व लिविन सात में रहने की आपकिस नगने हैं झजलेे जो भारती सन्सट्रिपन के अंडर चले है तो बिवारती संस्क्रिट की आदर ही एक साथु रह सकते हैं अब लिव इन संस्क्रिपन का हिस्सों कैसे वहां कुई अपनाए है साथ में आप रहिए परचे अपना प्रदान कीजिए वह है लेकिन जैसा बेस्टन कल्चर अपना रहे है यूग पीडी वहीं जा रही है भारती संकत भूल रहे हैं भारती संकत यह कहती है आप कर्चे कीजिए एक दूसरे से में बहुत जा रहे हैं बस यहीं अपना बाने भाती संकत में साथ में रहे हैं परिवार की मर्जी होनी चाहीं है यह तो आप सी को मामला है कैसा क्या है लेकिन ब्चेन कल्चर नहां है भाधी संस्क्रेट के अंदर रहनके हम को कैसे अड़ेख नहीं है अपने माव आपको ऐसा ठेश ना पोचाए कि उपर आपन को लगे कि गलत हो रहा ऐसा ना करें थोड़ा अंदर रहे अपने मरियादा में रहें वर्ष हो गया है इतना करना चाहिए वह कुछ समझने के लिए परिवार की अनुमति लेना चाहिए या फिर जो तो लेविन की त या छी तरीके समबन्ध है वो ज्यादा है क्या मानते हैं मेरे नहीं कि अंदरब्ल Scout NG लें वे इसरी तरीक होता है परिवार के साथ लेना जरूरी होता है कि अपरिवार को पूरा नॉलिज रहता है कि साधी के बाद कैसा क्या होना है तो फैसला लेना चाहिए पहले अपने परिवार से एक बार सहमती लेना चाहिए परिवार को दरकिनार करके जिस तरीके से दोनों लोगों ने लिविन पे रहना पसंद कि वारे में तो पूई भी है आज का दोनों के साथ में रहने की खायस दोनों तो अपना घार गौँ छोड़ कि मम्मी बापा को से दूर रहना को बहुत गलत बात है उनको उनके हमेशा सहमती पी जोकार करें उनको इन्फोर्मेशन देते रहना चाहिए कि हम कहां रह रहे हैं कि इसके साथ रहें बस उसने अपने परिवार को फुकुरा के गए थी दड़ तो परिवार्शी सहमती होने चाहिए और इसके अतरिक्त जो यह केस हुआ है कहीं न कहीं तो भारती समाज के साथ साथ अपराध की नजेरिये से अगर देखते हैं तो काफी दूरदान्त है न्याय वबस्था जैसे हमारे यहां दो करोड़ से जादा मामले पेंडिंग पड गठनाय करने में अरुपी को खुड़ा सा बल मिलता है मेरा नाम जगजीबर हमन्त है तो जो घटना होई तो घटना होने से जो जो समिधान बना है घटना ऐसी नहीं जाएगी नियाए पकड़ेगी उसको उसको दंडिट करेगी ताकि यह घटना आगी ना बढ़ सके और इसी प्रकार के कोई हतिया कांट कुछ भी ना कर सके प्रकार करो वह सही करो जाए उसके अंदर जो भी यादि कार बाहर कर रहे हो तो फुर्ण के अपराधि उसको न्याय समालेगा देखेगा दंडित करेगा और जो अभी घटना हुए है पूड तरह से वह दंडित लाया कि क्या सजा होने चाहिए आप तापको इस घटना में अपके अंचार आपके भीचार होगा मेरा नाम सीतरायम ठाकारम है मेरा अंदर अधिकर अबति विश्यवेद्याले किरसी वबाक तुर्थी अर्धान्स का छात्र हुए इसमें मैं सब इतना कहना चाहूंगा कि जो न्याय है जो कानून अपना एक तरफ कानून रहता और ए जो भी कानून सजा दे तो कानून बेहतर जो तो चुनावा कर सकता है सजा का उस बारे में आप कुछ नहीं पहना चाहते हैं लब जिहाद को लेकर के आप क्या सूचते हैं तो इसको क्या मानते हैं राजनायतिक मोहिम है या फिर जए तो है इसी तीजे को परादि भी तो अप परादि है जो कोई भी दोर्मा का हो उसको साजा मिलना है था किसी भी आरूपी की पहले जात चुना धर्म आघे करना यह कहां तक आप सही मानते हैं या पिर यह गलत कि आपने मेरे से पूछा अपराधी की कोई जाती नहीं हो सकती यदि अपराध कर रहा है तो वह केवल अपराधी है क्योंकि कोई भी धर्मया संप्रदाय अपराध के स्जीन जरिया होता है मेरा मतेहा कि उस लड़के ने जैसा किया उसी प्रकार का करति उसके साथ किया जाना करना करी हुश हमारे देश में जो म्याईपी प्रक्राय है वह वह बहुत विलं पङवानी दे जाती निर्भया जैसा दुर्दान्द कांड हुआ उसके कितने बरसों के बाद आरोपियों को सजा दी गई बहुत ही लेड इसमें उनको तूल मिल जाता है कि हम ऐसा करेंगे कुछ दिन बाद हम बरी हो जाएंगे और फिर से वो ऐसा क्रित कर देते हैं जिसके मैं सक्थ खिलाप हूँ उसने जैसा किया उसको ऐसा ही दंड मिलना चाहिए और तुरंद मिलना चाहिए ततकाल ताकि हमारे समाज में यह बाद तूल ना पकड़े और उस लड़के का प्रभाव जैसा कि उसने किया वैसा कोई जिससे उसने प्रेरणा ली जो तो इस मडर को करने के लिए फिर उसने गोगल पेक राजेस अनुकमा कांड हुआ था उत्तरा खंड का 2014-2015 से बहुत पहले करीब 9 वर्स पहले हुआ था तो उससे भी उसने हो किया उसमें जो आरोपी था बंडी किया अब देखा तो मेरा मानना यह है कि उसको जल्द से जल्द उसी प्रकार का दंड दिया जाए जिस प्रकार से उसने कि इस है मेरे समाज में यह चीज से पैल रही है कि जैसा कृत मैं उसके किया बलकि इस महत्मा गण्धी जी ने और फूरा विश्व कठ बूरे ने है कि जैसा था पूर कर मा हां जी ने तो आपने हाथ कटने से तो बचाया पर कानून को अंधा बना दिया केवल सुनता है और फिर बोलता है देखता नहीं तो आप देखिए भी और फिर ने नहीं कीजिए तकाल लेना कीजिए ताकि हमारे समाज में जो ऐसे लोग अपनी दहसत बना रहे हैं और नए नए रूप म जोड़ना उचित नहीं है क्योंकि मैं बता चुका हूँ कि कोई धर्म नहीं बताता है कि आप अपराद करिए गलत कारें चोरी करिए तो मेरा मत यहीं है कि उसने जो खृत किया उसी रूप में उसे और तुरंट सजा दी जानी किसी भी ऐसे खृत को धर्म के चसमें से क्यो जोड़ा जाते है आकि इसके पीछे का क्या कारण है क्या मानते है अब में में मुद्धा पूलिटिकल इसकल जो दर्मों के लिए राजनिती कर रहा है वह नहीं होना सब्सक्राइब हमारा बारात के लिए बहुत लुक्सान होगा जर्मा के राजनिती हो कि उन्हयन के राज सामने लाया जाता है ताकि तूल मिल सके किसी मुद्द को Oo कि राजनेत की जासके तो यह चीज आप लोग कह रहे हैं और आप लोगों में से कई सारे लोग ऐसे ही के लिभी कर रही है आपने भी किया हुआ है जो भारती नियाँ विभीस्था है वहां पर जो दlynn好不好 आप एन उपाय। कि गई वाय को एसी कि सामने आते हैं, कि किसी नहीं किसी की हत्य niewेवाज और इस नन até सजा होती इस वहां सिखाने हो जाता है तो हुआ है यह बार समीधाना पारते हो तो सजा हो झान उप कारण किया जो क्यनके दिए इसके में वारत है तो ना सजा को छोने sales आते हैं कि उस नाइक дома फिर्ट वनी होपाते इसे लिए करते जाते हैं is warny कई तो चोद ब्रॉण करने के से नरा रहें कुरहाइस दिन पर दिन लेट होता जा रहा है लचीली कानुन ब्रस्तार होने कुपारांति यह सब इतना बिलंबा और还 याने में पाराई और ऐसे के लिए फास्ट्रेक कोट होने चाहिए कितने दिनों में लगवक्षासला होना चाहिए इस चीज को लेकर के आप क्या कहें देखिये बडन तो काफी ज्यादा कुछ तो इसमें अजिक ब्यूस्ता या विडियेटर टाइप कोई ब्यूस्ता हो सकती तो सही है जैसे कुछ फास्ट्रेकोड बनाए जाने चाहिए जिसमें ऐसे मामलों का 21 दिन में क्यामन दिन में तेलंगाना में प्रियंका केस हुआ था आज से दो-तीन बर्स पहले तो उस केस में यह कहा गया था कि अब 21 दिन के अंदर ही जो बलातकार से जूड़ होंगे ज तो यह जो बाते कही जाती हैं कई बार वो सिर्फ किताबी पन्नों में रह जाती हैं कानून के पन्नों में रह जाती हैं तो उसको हकीकत में तब्दील क्यों किया नहीं जाता और हकीकत में तब्दील करने से क्या परिवरता ना सकता है जो यह दुस्कित कुन केस होते हैं ज में जल्द से जल्द जल्दी सुनवाई करने का उसर देना चाहिए पोट को ऐसी कानून में वस्ता पनानी चाहिए जिससे जो बड़ी ते घ्रिनित अपराद के अंतरगत आते हैं और खतरनाक अपरादों के स्टेंडी में आते हैं जैसे 376 हो गए 373 A B C D और इसके चिवाए 30 302 307 ऐसे हत्याओं में जो है जो जो ऐसे केस होते हैं और राजद्रोह धाराइक सुचारूस बन पाएगी यहां पर कि जल्दी सुनवाई होने पर जो अपरादी हैं वह ऐसा कर्मकार करने से दुबारा डरेंगे और जल्द उन्हें सजा मिलनी चाहिए सजा मिलेगी तो दुबारा इसा अपराद जल्दी को घटित नहीं होगा और नयाज भी मिल जाएगा बिक्तियों को और जो नारमल अपराद हैं उनको लेट कर दें उससे दिक्कत नहीं होगी और जो कटकोर अपराद हैं उनको इसन बाइकर किसे या दे दिनुचिए